सस्क्राइब कर लीजे हमारा यूटूब चैनल दफ्रंट और बेल आइकन दबा कर नोटिफिकेशन जरूर लीजे नमस्कार मैं हूँ विवेक प्रकाश और आप देख रहे हैं दफ्रंट लगभक तीन साल के संघर्स और अपने तीन परिजनों को खोने के बाद आखिरकार उन्नाओ की गैंगरेप पीडिता को आज नयाई मिल गया है जी हाँ दिल्ली की तीस हजारी कोट ने कुलदीप सैंगर उन्नाओ के विधाय कुलदीप सैंगर जिस पे गैंगरेप का आरोब था इस नाबालिक बच्ची के साथ उसमें कुलदीप सैंगर को दोसी ठहरा दिया है और जल्द ही शायद 18 तारी कोट सजा का एलान करेगा इस पूरे मामले पर बादचित करने के लिए और समझने के लिए हमारे साथ हमारे संपादक राणा एस्वन जी है राणा सर लगभग तीन साल का संघर्स और तीन परीजनों को खोया है इस लड़की ने और इस बीच में कुलदीप सैंगर की जो उनका इंफ्लूएंस रहा उसकी वज़त से कई सारे प्रेशर और कई सारे दबाओ और कई जिन्दगियां एक तरीके से दाओ पे लगती रही और आखिरकार आज ने आए मिल गया उन्नाओ के गेंगरे पीडिता को क्या कहेंगा आप विवेकस में कोई दोरा नहीं है कि तीसजारी कोड का जो फैसला है ये उन तमाम लोगों के लिए बड़ी राहत है उस लड़की के लिए खास कर जो आज भी जिन्दगी और मौत के बीच है और वो कहीं ने कहीं उसके हिस्से में इंसाफ आया है लेकिन इंसाफ आते आते आपके सामने आपकी विवस्था की बहुत बड़ी पोल खुलती है कि एक आदमी जो आपराधिक प्रविर्थी का है जो दबंग है और अपने रसूख के बूते अपने राजनिति के सत्ता के बूते उसने सब कुछ दबा लेने की कोशुश की और बहुत लंबी लड़ाई के बाद अगर एक लड़की को इंसाफ मिलता है तो तीन बातें साफ होती है पहली बात ये कि तीस हजारी कोट में यह मामला लखनव से सुप्रीम कोट ने ट्रांसफर करवाया इसका मतलब ये है कि आपके प्रशासन और आपकी वेवस्था पर अदालत को भरोसा नहीं रहा है इसका दूसरा अर्थ ये निकलता है कि जिस आदमी खिलाफ मामला है उस आदमी का सत्ता से जो रिष्टा है या सत्ता में बैठे हुए दल से उस दल की तरफ से उसको बचाने या उसको बचा करके निकाल ले जाने कि आश्रूं का कहीं अदालत के पास रही है तीसरा ये है कि एक लड़की उसके खिलाफ मुकदमा कब दर्ज हुआ है उसके क बाद मुझे लता है कि जुलाई में उसने प्रधानमंतरी औरमीश शाह को भी चट्छे लिखी थी कि इस आदमी को गिरफतार करवाया जाए इसने मेरा बलातकार किया है लेकिन आपरेल 2018 में उसके पिता की कस्टूडियल डेथ हो जाती है सेंगर के भाई ने उस पर हमला कि उसके गिरफतारी हुई और उस बेचारे की मौत हो जाती है वो तस्वीर कितनी विवथ सो डरावनी थी कि उनको जब अस्पताल में लाया गया तो डॉक्टर हस रहे थे मजाख उड़ा है और वो दर्द में चिक चला रहे थे आखिरकार उनकी जान चली गई इसके बाद ग अधिकारी के दफतर सो रात में निकल करके मीडिया के बीचो बीच जा रहे थे सीना चोड़ा करके तब तक आपको इस बात का गुमान था कि अगर सत्ता मेरे साथ है और मैं सियासी डल का हूँ जिसकी सत्ता में वकत है तो मैं कुछ भी कर लूँगा यह जितनी भी चीजे ह यह बताती हैं कि हमारी पूरी जो सत्ता है और सत्ता में जो लोग समाज के जा रहे हैं यह जो MLA MP और अगर वो आप राधिक प्रविर्ती के हैं वो अगर दबंग हैं और वो इस तरीके से अत्याचार समाज के कमजोर लोगों पर करते हैं तो उनको बेनकाब करने और सलाख उसके बाद आखिरकार जब मामला भी दर्जुआ चुिह मांखे गवाधा सेंगर के खिलाफ उसके बाद भी परिवार की तरफ से लगातार ये बयान देे जाते रहें कि उनके उपर इनके परिवार का प्रेशर है उधर से धमकी दी जा रही है लेकिन पुलिस समय समय पर चाह और सिस्टम से जुड़े हुए लोग कुलदीब सेंगर के साथ हमेशा दीखे ना कि उस नावालिक लड़की के साथ कुलदीब सेंगर विवेक एक ऐसा उदाहरण है जिसकी तरह के उदाहरण आप देश में देखते हैं लगता है कि नहीं, यहाँ जो सत्ता है सत्ता से जुड़े हुए लोग हैं और समाज में एक आम आदमी है इन दोनों के बीच में फासला है और फासला है इनसाफ को ले कर dag के, फासला है सचाई को ले करके अगर जारखंड में आपका केंद्रिय मंत्री उन लोगों की आगवानी करता है या माला पहनाता है जिन लोगों ने गोकश्वी के मामले में तुमझे लोगों कि आपके खिराफ मुकदमे दर्ज हुए है या फिर बिहार में कोई मंत्री जाकर के उन लोगों की तरफदारी कर जिनके खिराफ अपराधिक मामले दर्ज हैं या फिर देश के बाकी हिस्सों में कुल्दीब सेंगर को ले करके दो तिर मामले इस देश के सामने रखे जाने चाहिए जैसे कि इसी साल जुलाई में मेरा अपना अनुमान है कि उस लड़की ने यहां कहा था कि मेरे पूरे परि कार अक्सिडेंट होता है उससे लड़की घायल होती है उसका वकील भी इसमें घायल होता है यह संयोग तो नहीं है यह संयोग है तो संयोग है तो साजिस क्या है साजिस तो है उसमें बिलकुल साजिस है क्योंकि उस समय आपको याद होगा मीडिया में जिस तरीके की तस्वीरें आई थी जो हालाद दिखे थे कि गाड़ी किस तरफ से जा रही थी पीडिता की और ट्रक किस तरफ से आकर के ट्रक ने मारा था वो कई तरह के संदेह पैदा करता है और उसकी जाच हो रही है और वो जाच भी CBI के दायरे में है लेकिन हलाकि एक बात यहां पर फिर मैं असपस्ट करना चाहूंगा आज कोट ने सिर्फ कुल्दीप सिंग सेंगर को दोशी ही नहीं ठेराया है बलकि CBI को भी लतार लगाई है कि चारशिक फाइल करने में CBI ने इतनी देरी क्योंकि लोकल और मुकदमा देरी करने तो यही सवाल है कि मुकदमा देर करने में पुलिस देर करती है चारशिक दायर करने में CBI देर करती है इस बीच में परिवार पर लगातार नजर रखी जाती है पीडिता का घर है और CCTV इस तरीके से लगाई गई है कि पीडिता के घर वालों का लगातार आरोप रहा कि पीडिता के घर पे कौन उनसे मिलने आ रहा है या पीडिता के घर के लोग कहां जा रहे हैं सैंगर का परिवार एक एक चीज पर या सैंगर के घर के लोग एक चीज पर नजर रख रहे थे और जहां कहीं कभी इस तरह की कोशिस वकील से मिलने की या किसी हायर लेवल पे जाने की होती थी तो पीडिता के घर वालों को सैंगर की तरफ से धमकी दियाती थी और हर बार ये बात पुलिस प्रशासन और जो भी सिस्टम में बैठे हुए लोग है उनके पास जाती थी बजाए इसके ये कोशिश हुई कि पीडिता और उसके परिवार को जान से मारने की कोशिश की जाए और उसका भी मामला चल रहा है उसके भी अभी सेंगर के खिलाफ चार पास मुकद में है जिनमें से एक पे फैसला तो आ जा गया लेकिन उम्मीद है कि जल से जल जो है बाकी और मामलों में पीडिता को निया मिलेगा और ये सारी चीजी असपस्ट हो जाएंगी कि पांच मामलों में एक का इंसाफ आया है लेकिन यह जो इंसाफ है या कोट का फैसला है वो ये कहता है कि पुलिस ने मामला दर्ज करने में देरी की अगर लड़की के साथ गैंगरेफ हुआ था वो आपसे गुहार लगा रही है कि मुझे इंसाफ दिलाओ जो लोग बलात कारी हैं उनको सजा दे लबा और आप उसकी नहीं सुनते हैं तो पहले आपकी फर्ज पर आपकी फर्ज पर लानत हैं पुलिस ने कोता ही की दूसरा मामला ये है कि एक ऐसा आदमी समय में शामिल था अगर वो कमजोर व्यक्ति होता समाज का आम आदमी होता तो शायद पुल लोग सत्ता में हैं वो पूरी विवस्था को और जो एजनसीज हैं जाच की या कानून को अमल में लाने की उनको अपनी नोक पर रखती हैं या फिर जनसीज उनको बचाती हैं तीसरी बात ये है कि एक दबंग आदमी को आपने सबूत और गवाह मिटाने या उसको दबाने का पूरा मौका दिया यह आदमी या इस आदमी से जुड़े वे जितने भी लोग हैं उन लोगों ने उस पूरे परिवार को लगातार दराने धमकाने की कोशुश की अभी तक मुकदमे के आने तक तो यानि की विवस्था के भीतर अगर मेरा मुकदमा किसी तरीके से कार को लगा कि हमारी जो हमारी जो चमरी है वो जल जाएगी और हमारे उपर आँच आ जाएगी इसलिए आप मुकदमा दर्च कर लो लेकिन अब तक इस सजा के आने तक जितनी भी बातें रही परिवार या लड़की इस साल जुलाई में भी लिखती है देश को सबसे जोर आदमी को दबा करके और अपने खिलाफ आने वाले फैसले को ना आने देने की हर मुमकिन कोशुश करेंगे और विवस्था उसमें आपका साथ देगी या लगता है ऐसा कि यही खतरनाक संकेत है अगर अदालतों ने इतना डंडा किया है अदालतों ने इतना डाटा है फटका रहा है इसका मतलब किसको फटका रहा है एज imitation को फटका रहा है किसलिये क्यों कि आपने अपनी काम नहीं किया है तो कहीं नक ahead agencies को ले करके जो लोगों का संदे hypoc रहता है या उनकी ऊपर से भरूसा तूटता है या ऐसे ही मामलों से ऐसी ही घटनाऊं से होता है अक्स चलिए सिस्टम में कई सारी खामिया हैं कई सारे दोसे और सैंगर के साथ सिस्टम और सत्ता का नशा और सब कुछ होने के बावजूद आज आखिरकार उन्नाओ की पीडिता को नयाय मिल गया है उस पीडिता को जो तीन साल से संघर्स कर रही है तीन परिजनों को खो चुकी है और इस वक्त भी जंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रही है लेकिन ये लड़ाई उसने आज जीत ली है और ये फैसला तीसाजारी कोट का एक नजीर बनेगा कई सारी पीडिताओं को जो बलातकार पीडिताएं हैं उनको और उनके परिवार वालों को एक रोशनी देग एक उम्मीद के किरण लेके आएगा कि जल से जल उनको भिन्याय मिलेगा अभी के लिए इतना ही धन्यवाद प्तुमों भूलों दो भूलोंगा